दोस्तों अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट ए आई टूल की और जिसका इस्तेमाल करके भी आप लोग किसी भी मुवी किलिप को काटून में कनवर्ट कर सकते हो तो इसके लिए सिंपले आपको आना है क्रोम में यहां पर सर्च कर लेना है वीडियो लिप इस एड के उपर ना किलिक करके आप लोगों को यहां पर वीडियो लिप एजी वीडियो एडिटर के उपर किलिक कर देना है दोस्तों वीडियो लिप AI का इंटरफेस कुछ इस पर कार क्या आप लोगों को दिखेगा यहां पर देख सकते हो यहां पर आप लोगों को एडिटर लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा simply आपको इसको पर करसर ले जाना है अगर आप लोग मोबाइल में यूज कर रहे हो तो यहां पर वीडियो एडिटर फूर मोबाइल को पर क्लिक कर देना है मैं आप लोगों को कम्प्यूटर में बता रहा हूं इसलिए मैं उपर वाले को सल्यक्ट कर लेता हूं जैसे मैं इसको उपर क्लिक करूंगा तो आपके पास कुछ इस परकार का इंटरफेस दिखेगा यहाँ पर मैंने एई एनिमी वीडियो बनाने के लिए आप लोगों को अल्रेडी एक वीडियो में सिखा दिया है अब मैं इस वीडियो में इस अस्टाइल को बताने कर दिना है अब आप चले आओगे अपने फाइल में यहाँ पर अपने वीडियो को सेलेक्ट करके ओपन कर लेना है जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपके पास कुछ इस परकार का इंटरफेस दिखाई देगा एंड दोस्तों जब आप लोगों का वीडियो अपलोड हो हो जो तो यहाँँ पर जो मेरा सिलेक्ट है उसे ही रहने देता हूँ यहाँ पर देख सकते हूँ बहुत सारी आस्टाइल हैं आप लोग जिस भी अस्टाइल को चुज करके अपना वीडियो बनाना चाहते हो तो बना सकते हो और दोस्तों अब आप लोगों को इस चारों मे लिख रहा हूं वही आप लोगों को भी लिख देना है तो यहाँ पर मैंने एक प्रॉम्ट लिख दिया I want to sign face and good lip sing मतलब lip sing भी अच्छा होना चाहिए इतना लिखने के बाद आपको simply यहाँ पर preview के उपर क्लिक कर देना है जैसे आप preview के उपर क्लिक करोगे तो आपके पास फिर से कुछ इस परकार का चार option दिखेगा तो दोस्तों गजब यहाँ पर देख सकते हो कि वीडियो का reference generate हो चुका है इसे अब enemy में convert करने के लिए simply आपको generate के उपर क्लिक करना होगा है लेकिन उससे पहले आप लोग देख लेना कि इस चारो वीडियो में से कौन सा वीडियो मतलब अच्छा दिख रहा है जो अच्छा आपको लगेगा उसी को generate करना है जैसे मेरे को इसका color grading थोड़ा अच्छा लग रहा है तो मैं इसी को किलिक कर दूँगा जैसे मैं generate बटन के उपर किलिक करूँगा तो मेरा वीडियो यहाँ पर generate होने लग जाएगा तो दोस्तों वीडियो बनके ready हो चुका है चलिए अब मैं इसे चला करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर इसे चलाने के लिए simply आपको इसको पर किलिक कर देना है तो दोस्तों गजब आप लोग अगर किसी वीडियो के slow motion को यहाँ पर कार्टून में convert करोगे तो वीडियो बहुत अच्छे तरीके से कार्टून में convert हो जाएगा और दोस्तों मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ अगर आप लोग किसी romantic movie के मतलब romantic scene को यहाँ पर upload करके कार्टून में convert करते हो तो वो scene बहुत अच्छे तरीके से कार्टून में convert होगा उसमें उतना दिक्कत नहीं आएगा यह सब जो थोड़ा होता है थोड़ा fast motion होता है तो face वगयरा थोड़ा गड़बड़ा जाता है लेकिन कोई नहीं आप लोग यूज करते हो इस परकार के भी वीडियो यूट्यूब, facebook और instagram पे देखने वाले बहुत हैं आप लोग का वीडियो वरवर के व्यूज गैन करेगा और आप लोगों को पैसे भी कमा करके देगा अगर आप लोग अब इस वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हो तो simply इसके उपर किलिक करके डाउनलोड कर सकते हो अगर दोस्तो चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग इस website यानि इस AI tool का फिरी में इस्तेमाल कैसे कर सकते हो दोस्तो आपको पता होगा जब मैंने इस AI tool का review करना start किया मतलब आपको process बताना start किया तो आप लोगों को मैंने इस AI tool के उपर account बनाने के लिए नहीं का मतलब आप लोग इस AI का इस्तेमाल बिना account बनाए ही कर सकते हो तो उसी परकार से दोश्तो डेली ये AI tool आपको तीन वीडियो जेनरेट करने का option देता है मतलब credit देता है तो आप लोगों को मैं बता दो बिना account बनाए है आप लोग अगर तीन वीडियो को convert कर ले तो काटून में तो आप लोगों को क्या करना है सबसे पहले इस AI का इस्तेमाल incognito mode में करना है और उसके बाद फिर से इस AI का इस्तेमाल आप लोगों को new time में कर लेना है और फिर से पूरा browser को cut कर देना है और फिर से इस incognito mode में use कर लेना है आप लोग तीन बार इस AI tool का इस्तेमाल एक ही browser में कर सकते हो और हो सकेतो कई-कई बार तो ये जादा बार भी यूज कर सकते हो अप लोग तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोग को पसंद rather आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो, प्लिज रवीडियो को लाइक lot चैनल को सबस्क्राइब कर लेना मिलते नेक्ट वोडियो में तब तक के लिए बाबाई